Hello दोस्तों, शेयर मार्केट के एक और एनालिसिस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं शेयर मार्केट का। तो शेयर मार्केट में कौन सा stock आपके लिए बेस्ट होने वाला है, किस stock में आप invest करेंगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। देखिए सारी चर्चाएं हम लोग अच्छे से करेंगे, तो टेंशन मत लीजिए, वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं amit P R technical YouTube channel. चलिए स्टार्ट करते हैं इस जर्नी को और अच्छे से समझते हैं किस कौन सा शेयर आपके लिए बेस्ट होगा, कौन सा शेयर आपके लिए बेस्ट नहीं होगा, किसमें आपको invest करना चाहिए और किसमें आपको invest नहीं करना चाहिए, कौन सा शेयर आपको करोड़पति बनाने वाला है भविष्य में। एक साल में इस कॉइन पर अगर अगर आप इस शेयर पर अगर invest करेंगे तो ये शेयर आपको बहुत अच्छा खासा बेनिफिट देने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग यूज़ करेंगे, देखिए एनालिसिस करने के लिए हमेशा देने चाहिए कुछ वेबसाइट्स होता है उनका हम लोग एनालिसिस करते हैं। एडवांस फीचर्स, अगर आप बिगिनर हैं तो एडवांस फीचर की आपको ज़रूरत नहीं है, अभी रुकिए, जब आपके पैसे जब आपके हो जाएंगे तब आप कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, है नहीं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे हम लोग जो सेक्टर में देखिए सबसे पहले आपको एनालिसिस करने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान देना है। फ्यूचर में जो हो रहा है, जो इवेंट हो रहे हैं, सबसे पहले आपको न्यूज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है। आप जितनी भी बिजनेस न्यूज़ होती हैं वो उनको पढ़िए, अच्छे से न्यूज़ को पढ़िए ताकि आपको सारा डेटा आपको मिलता रहेगा वहाँ से, कौन सा प्रोजेक्ट कहाँ लॉन्च हो रहा है, किस प्रोजेक्ट में क्या क्या चल रहा है, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए और आपको उसका नॉलेज होना चाहिए पर डे का, ठीक है। तो हम लोग देखिए हम लोग जो सेक्टर चूज़ करेंगे, क्योंकि सेक्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी शेयर को लेने से पहले। तो हम लोग स्टील सेक्टर सर्च करते हैं तो हम लोग जिस कंपनी के बारे में आज हम लोग एनालिसिस करने वाले वो कंपनी का क्या रेवेन्यू है और फ्यूचर में वो कंपनी किस तरीके से ग्रो करने वाली है, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो हम लोग सर्च करेंगे आज स्टील सेक्टर में, और स्टील सेक्टर का हम लोग आज करेंगे एनालिसिस, ठीक है। तो देखिए हम इस टाइम पे ये हमारा खुल चुका है। अब देखिए खुल चुका है ये हमारे पास, और यहाँ पर तो देखिए हम लोग लॉगिन हो चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे steel authority of India, steel authority of India SAIL, S A I L SAIL dot co dot in, ठीक है। हम लोग इस पर आज इसका एनालिसिस करने वाले हैं। देखिए एनालिसिस क्यों करेंगे हम लोग, इस चीज़ का ध्यान देना है।
कोई भी शेयर को invest शेयर में पैसा लगाने से पहले हमें ये देखना होता है कि किस तरीके से हम एनालिसिस कर रहे हैं और क्या हमारा एनालिसिस का रिपोर्ट रहा है और क्या हमें इसमें invest करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। लोगों के कहने से कोई फ़ायदा नहीं है, लोग तो कहते रहते हैं कि इसमें कर लो उसमें कर लो, थोड़ा अपने लेवल से भी देख लेना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति बोल रहा है कि आप इस शेयर में लगाइए तो हाँ ठीक है, तो उसके उस शेयर में कितना रिपोर्ट रही है, अगर उसने बताया है, प्रीवियस ईयर का रिपोर्ट बताया आपको, कितना इसका मार्केट कैपिटल रहा है, कितनी इसकी रेवेन्यू रही है, प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ, इन सारे जितने फैक्टर होते हैं ना उन सारे फैक्टर को अगर उसने बताया है तब भी आपको इसमें शेयर में invest करना चाहिए। वरना आप अगर ऐसे ही बोल रहा है कि इसमें invest कर लो ये अच्छा है तो आप भरोसा मत कीजिए। सारी चीज़ों सारे पहलू को समझिए, क्योंकि आपको पैसा कमाना है, पैसा आपको गंवाना नहीं है किसी के कहने पे आके। तो देखिए यहाँ पे हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। आप देखिए यहाँ पे नीचे देखिए, इसका सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं प्राइस की। प्राइस बहुत कम है, एक सौ चार रुपये का भी इसका शेयर है और देखिए अभी ये गिरा हुआ है, जीरो पॉइंट सिक्स सेवन की परसेंट की रेट से भी गिरा हुआ है, तो बहुत अच्छी बात है अभी अभी के लिए हमारे लिए, क्योंकि हम लोग फ्यूचर रिलेटेड देख रहे हैं, फ्यूचर ओरिएंटेड हम लोग देख रहे हैं, तो फ्यूचर में हमारे हमारे लिए क्या प्रॉफिट होने वाला है इस पर हम लोग ध्यान देना जरूरी है हम लोगों को है। नीचे देखिए अब ग्राफ पे हम लोग ग्राफ पहले देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए मार्केट कैपिटल की बात करें तो तैंतालीस हज़ार एक सौ चौंसठ करोड़ का इनका मार्केट कैपिटल है। करंट प्राइस जो शेयर का है वो एक सौ चार रुपये है। हाई और लो की बात करें तो एक सौ इक्यावन से एक सौ पचपन, यानी कम से कम एक सौ इक्यावन जाएगा, ठीक है, और मिनिमम इनका फिफ्टी फाइव पॉइंट थ्री, ठीक है, इतना जा सकता है। इसके बाद देखिए stock और पीई देखें देखें तो हम लोग थ्री पॉइंट टू है, सही है। बुक वैल्यू भी देख सकते हैं तो एक सौ अट्ठाईस की बुक वैल्यू है और डिविडेंड यील्ड की अगर बात करें तो थ्री पॉइंट एट परसेंट, वो भी ठीक ठाक है। देखिए आर ओ सी ई और आर ओ ई दोनों ही सही हैं, एवरेज चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इलेवन पॉइंट टू इसका है, इसमें नाइन पॉइंट टू, इसे ठीक है, इतना सही रहता है। वैसे फेस वैल्यू हम लोग देखें तो यहाँ पे टेन पॉइंट जीरो की फेस वैल्यू, ये भी ठीक ठाक है। अब देखें यहाँ पे नीचे हम लोग चलते हैं, नीचे मेन चीज़ नीचे यहाँ पे नीचे चलते देखिए ग्राफ देखते हैं इनका। देखिए एक साल का रेवेन्यू अगर हम देखें तो हम लोग सबसे पहले पाँच साल का देखते हैं, फाइव ईयर का हम लोग देखेंगे कि हमें जब भी हमें कोई शेयर का एनालिसिस करना है तो उसके हमें देखना है, सारे पहलुओं को हमें चेक करना रहता है कि किस पहलू में क्या क्या चल रहा है, किस पहलू में क्या क्या नहीं है, सारी चीज़ों को हमें देखना है अच्छी तरीके से। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें बात करें अगर बीस जनवरी दो हज़ार सत्रह की, तो उस टाइम पर ये इस प्राइस इसका जो प्राइस था अट्ठावन रुपये था, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलते हैं सीधे एक साल पे हम लोग आते थ्री ईयर की बात करें तो थ्री ईयर में हम लोग देखो इसकी जो ग्रोथ है वो बढ़ी, यहाँ पे थोड़ा डिक्रीमेंट हुआ, उसके बाद फिर बढ़ना स्टार्ट हुआ sixty five, sixty seven, sixty six, ninety and जुलाई दो हज़ार इक्कीस तीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को इसका प्राइस था एक सौ बयालीस, यानी बढ़ गया था, ठीक है, बढ़ गया था। उसके बाद ये थोड़ा लो हो गया, एक सौ चार पे आ गया। सिक्स मंथ में आप देखेंगे, सिक्स मंथ में इनका इंक्रीमेंट एक सौ उन्नीस, यानी फ्लक्चुएट बराबर हो रहा है, ठीक है, बराबर ही फ्लक्चुएट हो रहा है, अप डाउन अप डाउन हो रहा है। देखिए जब भी कोई शेयर बराबर अप डाउन अप डाउन होता है ना तो उसमें प्रॉफिट के चांसेस भी रहते हैं। क्यों? देखिए अगर बाई चांस कोई शेयर है एक सौ चार रुपये से अगर रुका हुआ है छः महीने तक, चार महीने तक रुका हुआ है, तो उसमें invest करने से कोई फ़ायदा तो है नहीं। अगर वो फ्लक्चुएट करा तो अच्छी बात है, अभी बढ़ेगा तो अच्छी बात है, हमारे पैसे बढ़ जाएंगे, घटेगा तो कोई बात नहीं, लेकिन फ्लक्चुएशन तो बराबर हो रही है इसमें ना। देखिए अब तीन महीने की हम लोग बात करते हैं, तीन महीने में अगर हम बात करें तो इनका जो है एक सौ उन्नीस रुपये गया था छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को। उसके बाद मिनिमम जो इनका गया था वो सौ रुपये गया था तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को। एक महीने पहले की हम लोग बात करते हैं। उसके बाद देखिए एक महीने में गया था एक सौ छः और मैक्सिमम इनका गया था एक सौ बारह। उसके बाद हम लोग बात करते हैं पाँच जनवरी दो हज़ार पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस की हम लोग बात करें तो एक सौ तेरह रुपये गया था। और उसके बाद ग्यारह जनवरी की बात करें तो एक सौ चार है। उसके बाद फिर बढ़ा एक सौ आठ। उसके बाद देखिए अब यहाँ पर आज उन्नीस जनवरी दो हज़ार बाईस है और यहाँ पर देखिए इसका जो जो वैल्यू है वो है एक सौ चार, एक सौ चार पॉइंट सत्तर, ठीक है। तो मान लीजिए एक सौ पाँच मान लीजिए इसको, क्योंकि कल तक शायद बढ़ जाएगा ये। अब ये फ्यूचर के लिए क्यों अच्छा है अभी मैं बताऊंगा, फ्यूचर के लिए क्यों बेस्ट है, बेस्ट शेयर है फ्यूचर के लिए, सबसे बेस्ट शेयर है, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिए, सारी बातें भी बताएंगे आपको। सबसे पहले एनालिसिस रिपोर्ट आपको दिखा दें, एनालिसिस किस तरीके से करना है वो आप जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए नीचे आते हैं हम, नीचे देखिए इनका, हाँ देखिए अब पेयर कंपेरिजन कर लेते हैं। सेक्टर कौन सा है? स्टील सेक्टर है, ठीक। इंडस्ट्री कौन है? स्टील और लार्ज सेक्टर है ये। स्टील आप जानते हैं भारत के अंदर स्टील का इतना ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, इतना ज़्यादा है, प्रोडक्शन इतना हाई रहता है स्टील का, फिर भी डिमांड कम ही कम ही ये लोग पूरी कर पाते हैं, इतनी डिमांड रहती है, सप्लाई इतनी हो नहीं पाती। तो अभी अभी रिसेंटली में कुछ प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हैं स्टील स्टील प्रोडक्शन करने के लिए, हैवी प्रोडक्शन करना है उनको। देखिए प्रोडक्शन हैवी करना है तो देखिए जितना ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगी उतनी ज़्यादा सप्लाई होगी, यानी जितनी डिमांड बढ़ेगी उतनी सप्लाई बढ़ेगी। अब जाहिर सी बात है अगर आप सप्लाई बढ़ाएंगे तो आपको फिर मैक्सिमम प्रोडक्शन देना पड़ेगा, नहीं ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन देंगे, और जितने ज़्यादा प्रोडक्शन होगा उतने ही ज़्यादा कंपनी की वैल्यू बढ़ती है, ठीक है, कंपनी का वैल्यू बढ़ता है। तो देखिए यहाँ पे अब हम लोग देख रहे थे, यहाँ पे पीयर कंपेरिजन देख रहे हैं, J S B J S W, Tata steel, SAIL. हम लोग बात करें सेल का, देखिए कंपनी आर एस कितना है एक सौ चार, यानी जो इसका जो शेयर का प्राइस एक सौ चार पॉइंट पचास, ठीक है। पी कितना है थ्री पॉइंट टू फाइव है। मार्केट कैपिटल की हम लोग बात करें तो तैंतालीस हज़ार एक सौ तिरसठ पॉइंट नाइन सिक्स, ठीक है। उसके बाद देख लें यहाँ पे डिविडेंड यील्ड कितना है इसका थ्री पॉइंट एट थ्री। उसके बाद है आपका N P net profit quarterly की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे है चार हज़ार तीन सौ अड़तीस पॉइंट पचहत्तर। क्वार्टरली प्रॉफिट परसेंटेज में इसका तेरह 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 सौ अट्ठानवे पॉइंट इक्यासी, ठीक है। सेल क्वार्टरली रेट की बात करें यहाँ पे छब्बीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस है, और यहाँ पे देखिए क्वार्टरली सेल परसेंटेज की अगर बात करें तो अट्ठावन प्रतिशत है। अगर आर ओ सी ई की बात करें तो ग्यारह पॉइंट उन्नीस परसेंट है। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पर जे एस डब्ल्यू पहले स्थान पर है, तीन सौ सड़सठ रुपये का शेयर है। अरे भाई हमको ये जो शेयर है ना, इस शेयर की जो प्राइस है ना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका प्राइस इंपॉर्टेंट एक सौ चार रुपये का है, और इसको एक सौ चार रुपये एक साल के अंदर पाँच सौ रुपये पहुँचने में टाइम नहीं लगेगा, समझ रहे हैं आप।
पाँच सौ रुपये पहुँचने में समय बिल्कुल नहीं लगने वाला है इसमें। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये शेयर आपके लिए, ठीक। चलिए अब नीचे चलते हैं। देखिए अब नीचे आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ हैं, अब यहाँ पे समझेंगे हम लोग। क्वार्टरली रिजल्ट की हम लोग बात करते हैं। क्योंकि ये एनालिसिस रिपोर्ट है तो आपको एनालिसिस अच्छी तरीके से समझना है। वीडियो में बने रहिएगा, जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट अगर लेना है तो आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप यहाँ नहीं सीखेंगे तो आप कोई दूसरे इंसान से सीखेंगे और वो व्यक्ति आपसे पैसे भी लेगा सीखने की, हज़ार रुपये पंद्रह सौ रुपये वो चार्ज करेगा आपको सिखाने का। बहुत सारे ऐसे कोर्स भी लॉन्च है जो लोग फ्री में नहीं सिखाते हैं, पेड में सिखाते हैं। तो यहाँ पे कोई पेड वेड वाला कोई मैटर नहीं है, आपको सब कुछ फ्री में है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, बस आपको सारा कुछ मिलता रहेगा। अब देखें यहाँ पे कंसोलिडेटेड फिगर्स इन रेट, यहाँ पे करोड़ में बात चल रही है, ठीक है, करोड़ में, ठीक है। तो प्रोडक्शन सेगमेंट की हम लोग बात करेंगे यहाँ पे। अब देखिए जिस कंपनी को हमने खोला है तो वहाँ उसका उसका दिसंबर में देखिए सेल कितना था, पंद्रह हज़ार आठ सौ बयालीस, ठीक है, करोड़, ठीक है। उसके बाद बढ़ते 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 देखिए हम लोग सितंबर छब्बीस में, देखिए सितंबर दो हज़ार छब्बीस की इक्कीस की बात चल रही है, सितंबर दो हज़ार छब्बीस की बात चल रही है इक्कीस की, तो यहाँ पे देखिए छब्बीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस, यहाँ पर आप देख रहे हैं छब्बीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस यहाँ पर दिख रहा है आपको सामने ही, ठीक है, छब्बीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस आपको यहीं दिख रहा है। तो इसका देखिए कितना अच्छा सेल कितना बेहतरीन जा रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए एक्सपेंस की अगर बात करें तो एक्सपेंस भी उन्नीस हज़ार यानी बढ़ रहा है धीरे धीरे, ठीक है, तो ये अच्छी बात है। अगर हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, अगर हम लोग बात करें, देखिए प्रॉफिट भी इनका हर साल प्रॉफिट इनका बढ़ रहा है। देखिए सबसे पहले तो इन्होंने दिसंबर अठारह में इनका प्रॉफिट बढ़ा, लेकिन उसके बाद फिर कम हो गया, कोई बात नहीं, जून में और कम हुआ, कोई बात नहीं, सेप्टेम्बर उन्नीस में और, क्योंकि कोविड चल रहा था, कोविड नाइन्टीन आने वाला था, यहाँ पे देखिए बीस उन्नीस बीस, उसके बाद देखिए फिर बढ़ना स्टार्ट हुआ सितंबर दो हज़ार बीस से, और उसके बाद दिसंबर दो हज़ार बीस में देखिए पाँच हज़ार अस्सी हुआ, फिर छः हज़ार, फिर छः हज़ार, फिर सात हज़ार हो चुका है। यानी इस टाइम सितंबर में, सितंबर दो हज़ार इक्कीस में इनका प्रॉफिट जो है ना, प्रॉफिट बहुत अच्छा हुआ है, सात हज़ार चौंतीस का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, ये सबसे अच्छी बात है। इंटरेस्ट की भी बात करें तो वो काफ़ी ठीक ठाक है। और यहाँ पे हम लोग बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, यानी टैक्स के बाद में भी इनका अच्छा खासा पाँच हज़ार सात सौ पंचानवे का प्रॉफिट हुआ है इनको, सबसे बढ़िया बात है ये। अब देखिए यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस की बात कर लेते हैं, कितना प्रॉफिट हुआ इनको, कितना लॉस हुआ है। अब देखिए यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो यहाँ पर भी वो ठीक ठाक ही है, बहुत सही है। यहाँ पे देखिए हर साल बढ़ता है इनका प्रॉफिट, हर साल बढ़ता है प्रॉफिट इनका। टोटल टी टी एम नब्बे हज़ार पाँच सौ बानवे है, ठीक है। और एक्सपेंस कितना वो एक्सपेंस इन्होंने किया कितना किया पैंसठ हज़ार सात सौ पचपन, तब भी ये प्रॉफिट में चल रहे हैं इस टाइम पे, ठीक, तो ये अच्छी बात है। टैक्स के बाद प्रॉफिट की अगर हम लोग बात कर लें तो टैक्स देने के बाद भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में है, यानी उन्नीस हज़ार चार सौ तिरासी, बहुत सही, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है ये। उसके बाद हम लोग देखिए बैलेंस शीट जो तैयार हुई है, उस बैलेंस शीट के अनुसार शेयर का जो कैपिटल है वो मार्च में चार हज़ार एक सौ तीस था, चार हज़ार एक सौ इकतीस हो चुका है, ठीक है, तो ये भी अच्छी बात है।
उसके बाद टोटल यहाँ पे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे कुछ और चीज़ें देखें, कैश फ्लो में देख लेते हैं। कैश फ्लो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में कितना होता है, उसके बाद फिर इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कितना होता है, उसके बाद कैश फाइनेंसिंग एक्टिविटी में कितना होता है। तो देखिए ओपनिंग एक्टिविटी तेईस हज़ार चार सौ, यानी इन्होंने तेईस हज़ार आठ सौ तीस का ओपनिंग इन्वेस्टमेंट किया है। उसके बाद कैश इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी कम है, अच्छी बात है। और उसके बाद ये कैश फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में भी ये ठीक है, बहुत सही है, माइनस में नहीं गया है क्योंकि ओवरऑल इनका तीन सौ अट्ठाईस आया है तो बहुत सही है। नेट जो कैश का जो फ्लो है तीन सौ अट्ठाईस है, तो बहुत ही ठीक ठाक चल रहा है इस टाइम पर। ये आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में ये बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट आपको देगा। क्यों देगा मैं आपको बताऊंगा क्यों देगा। कुछ यहाँ पे शेयर होल्डर का पैटर्न भी देख लेते हैं, उसके बाद में बताता हूँ आपको। देखिए प्रमोटर्स की बात करते हैं, दो हज़ार अठारह में प्रमोटर थे सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है, seventy five seventy five seventy five seventy five सभी में सेवेंटी फाइव है, यानी इस कंपनी का जो प्रमोटर्स हैं वो कोई बाहरी इंसान नहीं है, खुद का है, खुद के प्रमोटर्स इनके हैं। सेवेंटी फाइव परसेंट इनके पास रिजर्व है, रिजर्व है इनका है, ठीक है। तो रिजर्व के बाद मान लीजिए सौ रुपये हैं, सौ रुपये में से मान लीजिए पच्चीस चीज़ें मेरे हाथ में हैं, या मान लीजिए पचहत्तर चीज़ें मेरे हाथ में, तो भाई पच्चीस के मुकाबले पचहत्तर चीज़ें हाथ में तो मेरे पास पावर ज़्यादा रहेगी और मैं और अच्छी ताकत से काम कर पाऊँगा, है नहीं। तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट जो दिखा रहा है आपको, सेवेंटी फाइव परसेंट जो है यहाँ, सिक्सटी फाइव परसेंट जो है यहाँ पर, वो कंपनी की वैल्यू को बताता है कि कंपनी कितना ज़्यादा अपने काम काम के प्रति सजग है और कितना अच्छे से काम चल रहा है, कंपनी कितनी अच्छे से काम कर रही है। इसीलिए सिक्सटी फाइव परसेंट इनके पास अभी भी है। और मार्केट में किसी भी कंपनी के पास अगर मैक्सिमम अगर प्रमोटर्स का होता है ना तो बहुत अच्छी बात होती है, वो कंपनी बहुत अच्छा खासा ग्रोथ करती है। लॉन्ग डिस्टेंस के लिए शेयर आपके लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि इतनी एनालिसिस करने के बाद में आप लोग लॉन्ग के लिए यानी दो साल के लिए अगर आप इसमें invest करते हैं, अगर आप दस हज़ार भी लगा देते हैं दो साल के लिए तो वो बहुत अच्छा आपको रिटर्न मिलने वाला है। इसमें इसमें जो उम्मीद है वो उम्मीद कम से कम अगर इस टाइम एक सौ चार रुपये का जो शेयर है, ये वाले जो शेयर आप देख रहे हैं एक सौ चार रुपये का जो शेयर है उसकी वैल्यू दो साल के बाद लगभग लगभग हज़ार रुपये में पहुँचेगी, हज़ार से पंद्रह सौ क्रॉस करने वाली है, शायद इससे ज़्यादा भी हो सकती है। तो ध्यान दें इस चीज़ के लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़। क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ पे प्रमोटर की बात कर रहे हैं ना, यहाँ पे देखिए प्रमोटर या कंपनी के प्रमोटर अभी भी काम कर रहे हैं, अभी भी कंपनी के सिक्सटी फाइव परसेंट प्रमोटर खुद के हैं, कोई बाहरी प्रमोट नहीं कर रहा है, यानी इनके ब्रांड की वैल्यू है, लोग ब्रांड को पसंद करते हैं, यानी कंपनी वैल्यू देती है। अगर कुछ भी, अगर कोई प्रोडक्ट कंपनी स्टील बना रही है उसकी स्टील क्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है, तो ये सबसे अच्छी बात है। तो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया आपके लिए बहुत अच्छा है, आप लोग कर सकते हैं। बाकी आपकी खुद का एनालिसिस आपका काम का काम आएगा, आप चाहें तो ले सकते हैं, आप चाहें तो नहीं भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैंने पूरी रिपोर्ट आपको बताई किस तरीके से मैंने एनालिसिस किया, मैंने आपको दिखाया, मैंने आपको ये भी बताया कि कौन सा शेयर आपके लिए बेस्ट है, कौन सा शेयर आपके लिए बेस्ट नहीं है। और हाँ, अगर आपने अभी तक अकाउंट ही नहीं बनाया है, अगर आप stock का या किसी भी डीमेट अकाउंट का आपने अकाउंट क्रिएट ही नहीं किया है तो जल्दी से क्रिएट कर लीजिए।
Investment करना बहुत ज़रूरी है। क्रिप्टो में भी इन्वेस्टमेंट करना है तो उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों लिंक, Wazirx का लिंक दे दूंगा, आप क्रिप्टो का अकाउंट वहाँ से ओपन कर सकते हैं, क्रिप्टो खरीद सकते हैं, उसका भी एनालिसिस देख सकते हैं। क्रिप्टो एनालिसिस आपको वहाँ सारा मिल जाएगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्रिप्टो का एनालिसिस के लिए अलग प्लेलिस्ट है, शेयर एनालिसिस के अलग प्लेलिस्ट, दोनों की प्लेलिस्ट अलग अलग है। तो जो प्लेलिस्ट में है आप देख लीजिए, अपनी पसंद की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए आराम से, सारे वीडियो आपको वहाँ से मिल जाएंगे। पर डे आपको आठ बजे शेयर का अपडेट मिल जाएगा, कौन सा शेयर कल कितने प्राइस का रहा है, कल कितना होने की उम्मीद है, सब कुछ आपको मिल जाएगा नौ बजे पर डे, चाहे सिर्फ रविवार को छोड़कर, ठीक है। रविवार को छोड़कर आपको पर डे वीडियो अपडेट मिल जाएगा। लिस्ट आप चेक कीजिएगा, डेली अपडेट शेयर के नाम से लिस्ट मिलेगी या शेयर डेली अपडेट के नाम से शेयर लिस्ट मिल जाएगी आपको। वहाँ पर पर डे का आपको एक वीडियो मिल जाएगा रहेगा पाँच मिनट या छः मिनट का, वो वीडियो आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। आप अपडेट हो जाएंगे आठ बजे, उसके बाद ही आप इन्वेस्टमेंट कीजिए आराम से, ताकि आप अच्छे से अच्छे प्रॉफिट को कमा सकें, ठीक है, प्रॉफिट को आप गेन कर सकें। आप चाहें तो यहाँ पे मैं इसको जो स्पॉट टू एक्सेल में कर सकता हूँ, और चाहें तो मैं आपको पीडीएफ में आपकी ये लिस्ट मिल जाएगी, पीडीएफ में आप पीडीएफ से इसको ले सकते हैं। टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा, टेलीग्राम चैनल का मैं अपने लिंक डाल दूंगा, वहाँ से टेलीग्राम टेलीग्राम पे जाकर और वहाँ से मुझसे जुड़ सकते हैं। और कोई भी आप क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, और जितनी भी चीज़ें हैं मैं वहाँ पे अपलोड करता रहूँगा, आप देखते रहिएगा। वीडियो आपको वहाँ पर मिलते रहेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको वीडियो अच्छे समझ में आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, और ताकि फ्यूचर में जितनी भी वीडियो अपलोड होती हैं सारी की सारी आपको टाइम से मिलती रहे और आप अपडेट रह सकें और अच्छा खासा पैसा कमा सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।